हेलो नौजवान साथियों, जय हिंद, जय Bharat. Genius Military Academy Hansi YouTube channel पर आपका एक बार फिर स्वागत है नई वीडियो के साथ। बहुत सारे नौजवान साथियों के कमेंट आते हैं कि सर मेरा ADMITCARD आ चुका है, लेकिन कहाँ पे मेरे को जाना है, मेरी लोकेशन क्या है, मेरे ADMITCARD में मेरे को ग्राउंड के बारे में नहीं बताया गया है। तो साथियों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको लोकेशन के बारे में बताऊंगा कि जिस जिस भी नौजवान का ADMITCARD आया है फायरमैन या ट्रेडमैन का, तो आपने लोकेशन का कैसे पता लगेगा। तो आज मैं इस वीडियो में आपको यही बताने जा रहा हूं कि लोकेशन के लिए आप परेशान ना होइए, आप अपनी फिजिकल की तैयारी करिए। फिजिकल में आपको एक मेन चीज़ बताता हूँ, सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि chest. और chest सिर्फ आपकी फायरमैन में chest होगी, फीमेल की नहीं होगी, मेल की होगी। तो जो ये chest है इक्यासी पॉइंट फाइव टू एट्टी फाइव, पहले वाले वीडियो में मैंने डेमो के तौर पे आपको दिखाया था कि किस प्रकार से chest नापेंगे, किस प्रकार से आपकी हाइट होगी, किस प्रकार से आपका वेट होगा। शायद आपने वीडियो देखी होगी, नहीं देखी है तो आप देख सकते हो मेरे चैनल पे, Genius Military Academy पे वीडियो डाल रखी मैंने कि इस प्रकार से हाइट, वेट और chest होता है। अभी जो chest की बात करें, पीछे एक भर्ती आई थी एएमडी, एटोनॉमिक मिनरल की जो एक भर्ती थी, उसके अंदर भी chest ज़्यादा मांग रखी थी और बहुत सारे बच्चे chest में फेल हो गए थे। तो फायरमैन वाले बच्चे ये ध्यान देना है कि आपने chest का विशेष ध्यान रखना है। और बहुत सारे बच्चों के अभी भी फ़ोन कॉल आते हैं, मैसेज आते हैं, कमेंट आते हैं कि सर ये बताएं कि कितने बच्चे दौड़ेंगे, मेरा छः मिनट का टाइम है, पूरा छः मिनट का मिलेगा कि नहीं मिलेगा। मैंने पहले भी बताया था कि जो छः मिनट के टाइमिंग की बात है ये ग्रुप पे डिपेंड करता है, आपका ग्रुप कितना तेज़ दौड़ने वाला है, उसके बाद में आप कितनी भीड़ पहुंचती है। आपको पता है अगर ज़्यादा भीड़ पहुंचेगी तो क्या होगा, ज़्यादा भीड़ पहुंचेगी उनमें बड़े ग्रुप बनाने पड़ेंगे ताकि भीड़ को कम हो जाए, कम बच्चे पकड़ेंगे। और आपको लगे कि भीड़ कम है तो हो सकता है सत्तर का ग्रुप बन जाए, भीड़ ज़्यादा है तो अस्सी का बन जाए, सौ का भी बन सकता है। रही बात टाइमिंग की, ग्रुप पे डिपेंड करता है टाइमिंग, मेन चीज़। अगर आपके ग्रुप में सत्तर बच्चे हैं और उसमें एवरेज बच्चे सारे लगभग छः मिनट के आसपास का टाइमिंग है तो हो सकता है आपको छः मिनट दस सेकंड में मिल जाएंगे। ये कोई कहीं नहीं है कि मेंटेन की भाई अगर सारे ही बच्चे छः के बाद में आएंगे तो ग्रुप तो फिर भी लेना पड़ेगा उन्हें। तो इसलिए इस बारे में टेंशन ना लो, आप दोनों टाइम फिजिकल करिए, ठीक है। और ख़ासकर chest का ध्यान रखना है। अभी बात करते हैं हम लोकेशन की। तो लोकेशन जितने भी आपके ADMITCARD आए हैं उसके ऊपर लोकेशन नहीं, सिटी शो कर रखी है। जैसे आज मेरे पास एक यूपी से लड़का है, उसका फ़ोन आया कि सर मेरा ADMITCARD आ चुका है और मेरे ADMITCARD के अंदर जो लोकेशन दिखा रखी है और लोकेशन है सर <clears throat> जे एंड के की, और मैं जब उसको गूगल पे सर्च करता हूँ तो गूगल पे सर्च करने के बाद में मेरे को लोकेशन नहीं मिलने लग रही। तो आपको पता है मैं आर्मी से हूँ, आर्मी से रिटायरमेंट हूँ, तो बहुत सारे दोस्त हैं मेरे जो जम्मू के अंदर जॉब करते हैं या जम्मू के अंदर जो रिटायरमेंट हो चुके हैं मेरे साथ जॉब करते थे, तो उन बंदों से मैंने कांटेक्ट किया। उन बंदों से कांटेक्ट करने के बाद में उनने मेरे को लोकेशन बताई कि ये भाई लोकेशन वहाँ पे पड़ेगी। अगर उस लड़के का दोबारा कॉल आता है मेरे पास तो मैं उसको एक्यूरेट लोकेशन बताऊंगा कि आपने जम्मू से कौन सी बस में बैठना है और कहाँ पे पहुँचना है। बहुत सारे बच्चों के ये कमेंट आते हैं कि सर हम इतनी दूर जाएंगे तो वहाँ रहने का प्रबंध कहाँ होगा। तो आपको पता है जो पिछली भर्ती AOC की हुई थी, और पिछली भर्ती जो AOC की हुई थी वो हुई थी नींबू के अंदर, ले के पास पड़ता है नींबू, वहाँ पे भर्ती हुई थी। तो हमारी अकेडमी काफ़ी बच्चे गए थे। तो एक यशपाल के नाम से जो यूट्यूब चैनल है, वो बंदा फायरमैन है और उसकी ड्यूटी उस टाइम यहीं पे थी इकतालीस एफ ओ डी के अंदर। तो मैंने बहुत सारे बच्चे उसके पास रखे थे, वो बाहर सिविल में रहता था। तो जहाँ पे भी आपका आ, सेंटर आया हुआ है वहाँ आपने खुद नहीं रहना है। सिविल में कोई कमरा लेके या होटल के ऊपर, धर्मशाला के अंदर, गुरुद्वारे के अंदर, वहाँ आपने खुद नहीं रहना है। जो AOC वाले हैं वो आपके लिए लोकेशन रहने की प्रबंध नहीं करेंगे। फिर आती है डॉक्यूमेंट की बात कि बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं कि सर डॉक्यूमेंट क्या चाहिए। डॉक्यूमेंट आपको वही चाहिए जो आपने बनवा, जो आपने फॉर्म भरते टाइम, जब आपने फॉर्म भरा था जिस टाइम आपने जो डॉक्यूमेंट लगाए थे वही डॉक्यूमेंट लगेंगे, ठीक है। वही डॉक्यूमेंट आपने ओरिजिनल लेके जाने, वहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट चेक होंगे। बहुत सारे बच्चों के कॉल आते कि सर ये तो एग्जाम है, इसमें एग्जाम लिख रखा है। देखो एग्जाम नहीं है भैया, ये आपका फिजिकल है। एग्जाम आपका मई पंद्रह के आसपास या हो सकता मई लास्ट के अंदर आपको एग्जाम होगा आपका। पहले आपका फिजिकल है। अब बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर मेडिकल कैसे होगा। मेडिकल इसका सिविल के अंदर होता है। जैसे ही आपका पेपर क्लियर हो जाएगा, पेपर क्लियर होने के बाद में आपकी मेल पे आपका पास का मैसेज आ जाएगा कि आप सेलेक्ट हो चुके हो। और जब आपने दोबारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना है तो उस टाइम आपने मेडिकल बनवा के जाना है। अभी हमारी एकेडमी के दो बच्चे फायरमैन हुए हैं, बेंगलोर के अंदर, जिनके पास मेल आ चुकी है, ठीक है, और अभी वो अपना सिविल हॉस्पिटल से मेडिकल बनवा के लेके जाएंगे। तो मेडिकल इसका सिविल हॉस्पिटल से होता है, तो मेडिकल की टेंशन नहीं है। मेन बात है अभी फिजिकल की, और फिजिकल की साथ साथ कि ग्राउंड की लोकेशन, ग्राउंड की लोकेशन कैसे पता करें। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूं कि जिस भी सिटी के अंदर आपका ग्राउंड आया हुआ, जैसे उदाहरण के तौर पे मैं आपको बताना चाहूंगा, <clears throat> जैसे उदाहरण के तौर पे आपको मैं ये बताना चाहूंगा कि जैसे ये लगा हुआ है आपका, ये लगा हुआ है, इसको देख सकते हो आप, दिखाई दे रहा होगा आपको। ये एक बोर्ड था, कहाँ पे, एयरपोर्ट पे। उस बोर्ड के ऊपर ये लिख रखा कि, रखा था कि ये जो भर्ती है वो इस ग्राउंड के अंदर है, यहाँ पे है। इसी प्रकार से क्या होगा कि चेंज करना है। यहाँ पे जैसे ये बोर्ड दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है, ये बोर्ड दिखाई दे रहा है आपको, <clears throat> ये देखो आप, ये बोर्ड दिखाई दे रहा है आपको। इस प्रकार से बोर्ड कहां पे लगा हुआ था, एयरपोर्ट के पास, वहां एयरपोर्ट था। तो जिस भी रेलवे स्टेशन पे बच्चे का कैसे जाएंगे, बच्चे जाएंगे या तो बाई बस जाएंगे या बाई ट्रेन जाएंगे, बाई एयर बहुत कम बच्चे जाएंगे। तो बाई ट्रेन या बाई बस जहां से भी जाओगे तो बस स्टैंड के ऊपर आपको एक बोर्ड मिलेगा कि भाई AOC के भर्ती वाले बच्चे फलानी जगह वहां पे पहुंचे, वहां उस ग्राउंड में पहुंचे। रेलवे स्टेशन पे भी आपको एक बड़ा होल्डिंग मिलेगा, वहां पे भी लिखा होगा कि बच्चे वहां पे पहुंचे। तो आपने उसकी लोकेशन का पता करना है। दूसरी बात, जितने भी AOC सेंटर हैं जहां पे आपका फिजिकल आया है, जैसे ही हमारे पास में हमने ग्रुप बनाना है अभी, ठीक है, टेलीग्राम ग्रुप बनाएंगे, उस टेलीग्राम ग्रुप के अंदर जैसे जैसे हमारे को ग्राउंड की लोकेशन मिलेगी, ठीक है, तो ग्राउंड की लोकेशन मिलेगी तो आपको हम ग्राउंड की लोकेशन दे देंगे। आप टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाना हमारे। कल की वीडियो में आपको टेलीग्राम ग्रुप, अ, बनाएंगे हम और लिंक दे देंगे उसका, ठीक है, और आप उसके अंदर जुड़ जाना और आपको ग्राउंड की जैसे ही हमारे पास लोकेशन आएगी हम आपको बता देंगे, और आप जैसे ही टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ोगे आपको पता लग जाएगा। दूसरी बात, डरने की जरूरत नहीं है। बहुत सारे बच्चे जैसे, अ, वेस्ट बंगाल से, बिहार से, यूपी से, सर मेरा जम्मू में आ गया, मेरा पंजाब में आ गया, मेरा जोधपुर में आ गया, इतनी दूर मैं कैसे जाऊंगा। देखो भाई, फौजी बंदे बनने जा रहे हो आप लोग, ठीक है, तो डरना नहीं है। आजकल तो मोबाइल का टाइम है, हमारे टाइम मोबाइल भी नहीं होते थे, ठीक है, तो मुंह में जुबान है तो आप कहीं पहुंच सकते हो, आपके जेब के अंदर मोबाइल है, कहीं भी पहुंच सकते हो, हर लोकेशन से हो जाएगी आपको, तो डरने की बात नहीं है। तो प्यारे बच्चों, आज की वीडियो में इतना ही।
कि बहुत सारे बच्चों के कमेंटमेंट जो आ रहे थे कि सर लोकेशन का कैसे पता लगे, आपको डेमो दे दिया है, इस प्रकार से बोर्ड लगा होगा। ये इकतालीस एफ भर्ती थी पिछली बार जो ले के अंदर, नींबू के अंदर ले के पास पड़ता है, तो इस प्रकार का एक बोर्ड लगाया था उनने। इसी प्रकार के बोर्ड आपको रेलवे स्टेशन और बस अड्डे पे या एयरपोर्ट पे भी आपको मिलेंगे, जहाँ पे आप अपना फिजिकल देने जाओगे, तो डरने की ज़रूरत नहीं है। और आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आने वाली वीडियो में आपको एक नेक्स्ट वीडियो में एक ये भी बताऊंगा कि जिन बच्चों का AOC का ADMITCARD नहीं आया तो क्या करें। ओके, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।